बागवान भाइयों, नमस्कार। पिछले वीडियो में आप लोगों ने जाना कि सिल्वर टिप स्टेज क्या होता है और इस स्टेज पर किन दवाइयों का छिड़काव करना चाहिए। इस वीडियो में हम half inch green tip stage के बारे में जानेंगे और इस स्टेज पर होने वाले सभी छिड़काव और उसके फ़ायदों के बारे में जानेंगे। तो चलिए बागवान भाइयों, वीडियो को शुरू करते हैं। Half inch green tip stage पर जो सबसे महत्वपूर्ण छिड़काव किया जाता है वो है ऑयल स्प्रे। बागवान भाइयों, ऑयल स्प्रे दो किस्म के होते हैं, एक होता है Tso, एक होता है Hmo. यहाँ बताना चाहूँगा कि Tso, जिसे कि हम डॉर्मेंट स्प्रे ऑयल या फिर विंटर स्प्रे ऑयल भी कहते हैं, उसे इस अवस्था पर अवॉइड करना चाहिए। इस समय हमें सिर्फ Hmo यानी कि हॉर्टिकल्चर मिनरल ऑयल का छिड़काव करना चाहिए। Hmo का छिड़काव करते समय हमें ध्यान देने की ज़रूरत है कि छिड़काव करते समय हमें पेड़ों को अच्छे से भिगोना पड़ता है ताकि पेड़ों पर तेल का परत अच्छे से चढ़ जाए। यहाँ हमें तेल की कार्य प्रणाली यानी कि मोड ऑफ एक्शन को समझने की ज़रूरत है। इस अवस्था में mite और स्केल के कीड़े एक्टिव होकर मूवमेंट करने की कोशिश करते हैं। तेल का छिड़काव करने से पेड़ पर तेल का परत बन जाता है, जिससे ये कीड़े दम घुटने यानी कि सफोकेट होने के कारण मर जाते हैं। अगर तेल का परत अच्छे से नहीं चढ़ता है तो तेल का छिड़काव करने का कोई औचित्य नहीं रह जाता है, इससे हमारा सारा मेहनत बर्बाद हो जाएगा। साथ में Hmo का छिड़काव सुबह या शाम को ना कर धूप आने के बाद करना चाहिए। सुबह शाम टेम्परेचर कम होने के कारण परत अच्छे से नहीं चढ़ता है, पर धूप में तेल अच्छे से फैलकर पूरे तरह से पेड़ पर परत बनाता है। बागवान भाइयों, अब बात कर लेते हैं Hmo के रेशो के बारे में। तो हमें चार लीटर Hmo प्रति एक सौ छियानवे लीटर पानी में अच्छे से घोलकर छिड़काव करना चाहिए। छिड़काव करते समय ड्रम में तेल और पानी के घोल को लगातार हिलाते रहना चाहिए, क्योंकि तेल और पानी अच्छे से नहीं घुलते हैं। यहाँ बागवान भाई कीटनाशकों का भी प्रयोग करते हैं। बागवान भाइयों, हमें कीटनाशकों का अकारण छिड़काव करने से बचना चाहिए। अगर आपके ऑर्चर्ड में हुलिया एफिड की बहुत ज़्यादा शिकायत है तो ही कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, परंतु आप कीटनाशक की जगह गौमूत्र या नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं। तो बागवान भाइयों, ये थी half inch green tip stage पर होने वाले छिड़काव के बारे में जानकारी। अगले वीडियो में हम pinkbud स्टेज पर होने वाले छिड़कावों के बारे में जानेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।